आम को फलो का राजा माना जाता है क्योंकि आम का जो टेस्ट है वैसा टेस्ट किसी भी फ्रूट में नहीं आता है लेकिन आम का सीजन साल में एक बारी आता है तो आज हम कुछ ऐसा बनाएंगे जिसे आप साल पर स्टोर कर सकते हो और आम के टेस्ट के मजे ले सकते हो तो चलिए आज बनाते हैं आम से आम का मुरब्बा वैसे तो ट्रेडिसनल दरीके से अगर हम मुरब्बा बनाने जाए तो साथ से आंट दिन लग जाएंगे क्योंकि साथ से आंट दिन हमें आम को दूप दिखानी पड़ती है तब जाकि मुरब्बा बनता है लेकिन आज मैं इसी रेसिपी लेके आई हूँ जो 10-15 मिन में बन जाएगी और बहुत ही देस्टी बनेगी तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं तो आम का मुरब्बा बनाने के लिए यहां पर मैंने ले ली है केरी तो यहां पर मैंने राजापूरी केरी ली है जो थोड़ी मिडियम साइस के पिसिस कट करने हैं एकदम छोटे भी कट नहीं करेंगे और बहुत बड़े भी नहीं करेंगे अगर बहुत छोटे कट करेंगे तो वो एकदम से गल जाएंगे और बहुत बड़े करेंगे तो जल्दी से वो कलेंगे नहीं तो यहां पर इस तरह के मिडियम को मैंने कट कर लिया है और जो केरी के ऊपर आम का जो पार्ट है उसे भी हमें कट कर लेना है लेकिन के पीसिस और ये चोटे-चोटे टुकड़े हम अलग रखेंगे साथ में मिक्सने करेंगे तो चलिए अब ले लेते हैं एक पैन और पैन के अंदर मैंने तकरीबन दो ग्ला चीतना नमक लिया है आप अगर जाधा नमक खाते हो तो तो थोड़ा सा जाधा भी एक कर सकते हो चलिए पानी में दिएना है उसके बाद Скरेंगे थी निकाल लेते हैं मसालिया यानि की मसाला दानी इसे हम गुजराती में मसालिया बोलते हैं तो पानी में अच्छे से उबाला गया है और पानी के अंदर मैंने एक चम्मच इतनी हल्दी एड़ कर दी है और अब तुरंत ही हमें बड़े पीसिस वाली केरी को एड़ कर लेना है के केरी के छोटे पीसिस हम अभी अड़ नहीं करेंगे दो ऐसे तीन मिनिट के दूइन चूकस को पकने में जाधा पांद आइर और साथ में सब कुछ आड़ करेंगे तो शोटों पांच पकत जायें उसके बाद ही 축ी पीसिस एड़ करेंगे तो तकरीबन तीन मिनिट के बाद मैंने चोटे पीसिस एड़ किये हैं और दो मिनिट हमें इसे पकने देना है तो तकरीबन पांच मिनिट हमें इसे पकने देना है तो यह देखिए पांच मिनिट में कैरी अच्छे से सौफ्ट हो जाएगी चाकू से इ मेरे पास उसी का हम वापस से यूज़ करेंगे पैन को मैंने अच्छ से धो लिया है और अब पैन के अंदर डाल देंगे चीनी तो यहां पे चीनी मैंने तकरीबन सवादों से 500 ग्रम जितनी ली है क्योंकि कैरी मैंने ली थी 300 ग्रम और 300 ग्रम में से छिलके और उसकी गुटल हम से बना रहे हो तो तकरीबन आपको 400 ग्रम जितनी चीनी चाहिए आई होप के आपको मिजर्मेंट समझ में आ गया होगा तो चली अब चीनी के अंदर डाल देंगे पानी और चीनी दूबे उतना ही हम पानी डालेंगे और चाशनी को हम पका लेंगे तो यहां पे हमें एक तार की चाशनी बन जाए तब तक हमें चाशनी को पकाना है तो आपनी वीडियो में देखा उसी तरह चाशनी को चेक कर लेना है एक तार की चाशनी बनते ही केरी को डाल देना है चाशनी में और यह जो नमक और हल्दी वाला पानी बच गया है उसमें केरी की बहुत बढ़ और अब ले लेंगे 3-4 हरेई लैची और एक चुटकी भरके ले ले लेंगे केसर और इन सब मसारों को हम डाल देंगे केरी के अंदर और अब लास्ट में एक चमज भरके डाल देंगे नीमू का रस ताकि जो चीनी है उसके क्रिस्टल ना बने चलिए अभी हमें इसे फिर से पकाना है, जब तक फिर से एक तार की चाष्नी बनना जाए तो इसे हमें मिडियम फ्लेम पे पकने के लिए रख देना है कैरी को बोल करते समय हमने नमक डाला था, लेकिन अभी मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा नमक अभी और एड़ किया है और अब इसे हमें medium flame पे 5-7 मिर्ट के लिए पका लेना है 5-7 मिर्ट में ये हमारा मुरब्बा रेड़ी हो जाएगा तब तक हम कर लेते हैं और तयारी तो इसके अंदर थोड़ा सा crunch एड़ करने के लिए यहाँ पे हम लेंगे थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम आप इसे roast करके भी ले सकते हो लेकिन मैंने ऐसे ही लिए हैं क्योंकि यह एकदम fresh है काजू और बादाम को हमें medium pieces में cut कर लेना है बहुत छोटे pieces नहीं करेंगे तो चलेगा तो इस सरा medium pieces में इसे हमें cut कर लेना है आप चाओ तो इसके अंदर पिस्ता भी add कर सकते हो तो चलिए हमारे dry fruits भी cut हो चुके हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो कि चाशनी घाड़ी हो गई है तो चली अब चेक कर लेते हैं फिर से कि एकतार की चाशनी बन रही है की नहीं चाशनी को उंगली पे लेने के बाद थोड़ी सी चाशनी थंड़ी हो जाए तो अब इसके अंदर डाल देंगे dry fruits और इसे अच्छे से mix कर लेंगे और अब हमें gas की flame को OFF कर लेना है और मुरब्ब को हमें ठंडा होने देना है एकदम room temperature पे आजाए उसके बाद ही हम इसे jar में भरेंगे तो ये देखिए मुरब्ब रूम temperature पे आ गया है और खाने के लिए एकदम ready है तो चलिए अब इसे भर लेते हैं add tight jar में इसे आप बाहर 15 दिनों तक और fridge में एक साल तक store करके रख सकते हो इसे कुछ भी नहीं होता है और इसका taste भी as it is रहता है ये taste में बहुत ही बढ़िया लगता है आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, थेपले के साथ, किसे के भी साथ enjoy कर सकते हो बच्चों के lunch box में भी आप इसे आराम से दे सकते हो, जो बच्चे सबजी नहीं खाते हैं उनके लिए तो ये best है तो आपको आज के रेसिपी कैसी लगी, प्लीज मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना मिलते हैं जदी ही नेक्स रेसिपी के साथ, अब तक के लिए, बाई, जैशी करशन